अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in becoming an entrepreneur. और सबसे आसान तरीका एंटरप्रेन्योर बनने का, अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन कर लीजिए। और यही एजेंडा है हमारा इस वीडियो का कि अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन करके भी आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। फैमिली बिजनेस की कोई एक पर्टिकुलर डेफिनेशन आपको लिटरेचर से नहीं मिलेगी। एक सर्टेन Characteristics हैं किसी बिजनेस के जो उसको एक फैमिली बिजनेस बना देते हैं। For example, if you can see on your screens, number one, अगर तो ओनरशिप ज़्यादातर फैमिली मेम्बर्स के पास है, यानी family member controls the ownership of the business, या फिर ये फैमिली का कंसोर्शियम भी हो सकता है, यानी ज़रूरी नहीं है कि ब्लड रिलेशंस हों, आपकी फैमिली के जो अदर रिलेटिव्स हो सकते हैं वो भी मिल के कोई ना कोई बिजनेस कर सकते हैं। फिर बिजनेस का जितनी भी प्लानिंग होती है, जितने भी डिसीजंस होते हैं, उसमें फैमिली ज़्यादा इन्वॉल्व होती है, फैमिली डिसीजन ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, यानी मैनेजमेंट जो स्टाइल है बेसिकली वो फैमिली बिहेवियर्स, फैमिली वैल्यू से जो है वो इन्फ्लुएंस होते हैं और वहीं से आ रहे होते हैं। फैमिली बिजनेसेस में चूँकि फैमिली बिजनेस है इसलिए रिलेशनशिप्स के भी बहुत से कंसर्न्स होते हैं और उम्मीद की जाती है कि फैमिली बिजनेस, जब कोई भी बिजनेस शुरू किया जाता है कि वो इतना कामयाब होगा कि एक सक्सेशन प्लान होगा, यानी अगर वालिद साहब ने बिज़नेस शुरू किया है और वो इतना कामयाब हुआ है कि फिर अगला बिज़नेस उनका बेटा संभालेगा। So it's called family entrepreneurship. और फैमिली Entrepreneurship पे भी इस वक्त बहुत ज़्यादा रिसर्च की जा रही है। एक कामयाब, यानी बहुत से ऐसे बिजनेसेस हैं जो हम देखते हैं कि वो इतने कामयाब नहीं हुए, एक साहब ने शुरू किया और वो बिज़नेस ख़त्म हो गया और उसके बाद उस बिजनेस को बंद कर दिया गया। और बहुत से ऐसे बिजनेसेस हैं जो हम देख रहे हैं जो नस्ल दर नस्ल चल रहे हैं। ये जो नस्ल दर नस्ल बिजनेसेस चल रहे हैं, इनकी कुछ सर्टन Characteristics होते हैं। सक्सेसफुल फैमिली बिजनेसेस के सर्टन Characteristics होते हैं जो कि ये हैं। नंबर वन, इनकी विजन्स होते हैं, इनके गोल्स होते हैं, ये वेल फॉर्मुलेटेड स्ट्रेटेजिक प्लान के ऊपर बेस कर रहे होते हैं, यानी कि इनकी प्रॉपर प्लानिंग होती है, हैपहैज़र्ड प्लानिंग नहीं होती। इनके प्रोसीजर्स, इनकी एक्सपेक्टेशंस वेल रिटन होती हैं। फैमिली और बिजनेस को बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं किया जाता। क्लियरली मालूम होता है कि कौन सा फैमिली मेम्बर बिजनेस में कितना पार्टिसिपेट कर सकता है, डिसीजन लेते हुए उसकी कितनी बात सुनी जाएगी, कितने पैसे वो अकाउंट्स में से निकलवा सकता है। ये तमाम चीज़ें बहुत क्लियरली मेंशन होती हैं। फिर उसके बाद बिज़नेस जो है उनमें सक्सेशन प्लान पहले से तय कर दिया जाता है कि अगर ये बिज़नेस है तो अगर कोई एक ही फॉर एग्जांपल बच्चा है तो वो अपना बिज़नेस संभाल लेगा, और अगर कुछ बहन भाई हैं या कोई और रिलेटिव्स हैं तो एक दफ़ा जब बिज़नेस कामयाब हो गया है तो जब कोई एक मेंबर रिटायर होगा तो उसकी जगह कौन सा मेंबर लेगा, ये पहले से तय कर लिया जाता है टू अवॉइड द कॉन्फ्लिक्ट्स।
फिर उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये आउटसाइडर एडवाइज़र ज़रूर रखते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर रिलायंस नहीं करते अपनी फैमिली विजडम के ऊपर, और बाहर से भी एडवाइज़र्स बुलाते हैं और उनसे भी मशवरे करते हैं। फिर उसके बाद कोशिश ये करते हैं, चूँकि ये Family Business है, फैमिली रिलेशंस बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये अपनी फैमिली के साथ टाइम भी स्पेंड करते हैं, कोशिश करते हैं कि फैमिली के अंदर रिफ्ट्स ना हो, फैमिली टाइम स्पेंड करते हैं और उसी का इम्पैक्ट बिजनेस के ऊपर भी नज़र आता है। इनकी मैनेजमेंट बहुत प्रोफेशनल होती है, इनके गवर्नर्स स्ट्रक्चर्स आपको नज़र आएंगे, इनकी पूरी पॉलिसी बिजनेस फर्स्ट पॉलिसी होती है, यानी कोई भी जब फैसला होगा तो उसमें फैमिली रिलेशनशिप बड़े इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन बिजनेस के कंसर्न्स को पहले तवज्जो दी जाएगी, पहले प्रेफरेंस दी जाएगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर मिसाल के तौर पर ज़्यादा लोग इसमें इन्वॉल्व हैं तो वो पहले से प्लान कर लेते हैं कि इतने लोग एक बिज़नेस के ऊपर तो रिलाई नहीं कर सकते, तो डाइवर्सिफाई किस तरह से होगा और फैमिली के मेंबर कौन कौन सा यूनिट संभालेगा। Family Business बहुत मुश्किल है। उसकी वजह क्या है, उसके चैलेंजेस क्या हैं? सबसे पहली बात, फैमिली की आपस में राइवलरीज बहुत होती हैं, फैमिली के कॉन्फ्लिक्ट होंगे, उनका सारा का सारा इम्पैक्ट बिजनेस के ऊपर आ रहा होता है। फिर एक और बड़ा क्रिटिकल मैटर है, वो ये कि अगर Family Business है और फॉर एग्जांपल बिजनेस संभालने के लिए कोई बेटा नहीं है, बेटी है, तो ख़वातीन के लिए Family Business के अंदर आना और ओन करना बाज़ औक़ात मुश्किल हो जाता है, जिसको हम वर्ड देते हैं ग्लास सीलिंग का, यानी ख़वातीन के लिए बिज़नेस को ज्वाइन करना, उनको टेक ओवर करना मुश्किल हो जाता है। फिर उसके बाद जो Family Businesses हैं उसमें बहुत रोल कॉन्फ्लिक्ट आता है। वालिद साहब अपना बिज़नेस कर रहे हैं, जब बेटा ज्वाइन करता है तो बाज़ औक़ात रोल कॉन्फ्लिक्ट आ जाते हैं। वो वालिद भी हैं, वो किसी फर्म के सीईओ भी हैं, उन्होंने अपने फर्म के प्रॉफिट्स लॉसेस भी देखने हैं, अपने बेटे को भी देखना है। फिर दोनों के मैनेजेरियल स्टाइल बहुत मुख्तलिफ होते हैं, बाज़ औक़ात सोच बहुत मुख्तलिफ होती है। फिर बाज़ औक़ात फैमिली मेम्बर्स फाइनेंशियल, जिसे कहते हैं ना, इंडिपेंडेंस बस जो है वो चाह रहे होते हैं, वो पसंद नहीं करते कि वो किसी को जवाब दें कि पैसे कहाँ ख़र्च किए हैं, कहाँ नहीं ख़र्च किए। ये बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर Family Business के अंदर बाज़ औक़ात फैमिली की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है, फैमिली के कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं उसका सारा इम्पैक्ट बिज़नेस के ऊपर आना शुरू हो जाता है, ख़ास तौर पे जब सक्सेशन की बारी आती है। अब बिज़नेस किसको ट्रांसफ़र किया जाएगा उसमें बहुत से इश्यूज़ आ जाते हैं। मिसाल के तौर पे अक्सर वालिदैन ये सोचते हैं कि अगर हमने बिज़नेस बच्चों को दे दिया तो हम क्या करेंगे।
फिर उसके बाद बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जो बिज़नेस के ऊपर कंट्रोल और जो पावर होती है बिज़नेस की कंट्रोल की, वो शेयर करते हुए ज़्यादा जिसे कहते हैं वो आसानी महसूस नहीं करते। उसके अलावा बाज़ औक़ात आपको मुख्तलिफ थ्रेट्स होते हैं। मिसाल के तौर पर आप किसी एक अपने बच्चे के साथ ज़्यादा अफिलिएटेड हैं, ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं, आप उनको ज़्यादा इंगेज करेंगे तो दूसरे जो हैं वो बाज़ औक़ात इस चीज़ को ज़्यादा फील करते हैं, जिसकी वजह से जेलसी भी आती है, राइवलरी भी आती है। सो ये तमाम चीज़ें, ये जो सक्सेशन प्लान्स हैं और जो फैमिली जो ओन बिजनेस के डिसीजंस हैं, ये बाज़ औक़ात बड़े क्रिटिकल और उलझे हुए हो जाते हैं। और इसीलिए हम कहते हैं कि फैमिली बिजनेस के अंदर फैमिली और बिजनेस, इसकी बाउंड्रीज हमेशा ब्लर हो जाती हैं। फिर उसके बाद इजी काम इजी को, बाज़ औक़ात आप चूँकि ज़्यादा मेहनत नहीं करते, आपको एक सजा सजाए कारोबार मिल जाता है तो आप बाज़ औक़ात मेहनत नहीं करते। और ऐसी बहुत सी केस स्टडीज़ हमारे सामने हैं जिसमें बहुत अच्छा बिज़नेस था, लेकिन जब नेक्स्ट जनरेशन ने उसको टेक ओवर किया तो वो उसको कामयाबी से नहीं चला सके। वजह lack of interest in the family business. और आखिरी दो वजूहात, आपके एम्प्लॉयज़ की भी एक सर्टन लॉयल्टी होती है एक स्पेसिफिक ऑनर के साथ, वो उसके साथ ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, ऑनरशिप चेंज हो जाती है, लॉयल्टीज़ बदल जाती हैं और अगेन ये तमाम की तमाम चीज़ें आपकी ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस पर असर रखती हैं। फिर उसके बाद फैमिली बिजनेस में कोई भी इंसिडेंट हो जाता है, कोई भी जिसे कहते हैं ऊंच नीच हो जाती है, उस सब का इम्पैक्ट आपके बिजनेस पर आता है। सो कहने का मकसद ये आ जाता है कि बज़ाहिर बहुत आसान लगता है कि आपके पास एक सजा सजाए कारोबार है, आपने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की और अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन कर लिया और एंटरप्रेन्योर बन गए, लेकिन इसके कंसर्न्स, इसके चैलेंजेस और इसके इश्यूज अपनी जगह पर मौजूद हैं। So this is another way to become an entrepreneur, और अगेन एंटरप्रेन्योर बनना हमेशा से एक चैलेंजिंग जॉब रहा है। See you in the next video.